तूफानी समंदर भी जिसके आगे खामोश हो जाए।
तो दोस्तों one of the best film RRR, जिसका इंतज़ार हम सभी काफ़ी बेसब्री से कर रहे हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं एस एस राजामौली, और दोस्तों हम सभी को इस फिल्म को देखने के लिए मिलने वाली थी 8 जनवरी 2021 में। पर दोस्तों फाइनली इस फिल्म की रिलीज डेट आगे बढ़ाना पड़ी, क्योंकि आप सभी को पता है कि 2020 में लॉकडाउन लगने के चक्कर में, कोविड नाइन्टीन फैलने के चक्कर में इस फिल्म की शूटिंग को रोक दिया गया था। ऐसे में दोस्तों हम सबको राहत दिलाने के लिए हम सबके बीच में दो बड़े टीजर लॉन्च करे गए, जिसके अंदर हमको एक एनिमेशन देखने के लिए मिला और दोस्तों एक के अंदर Junior NTR और दोस्तों Ram Charan सर देखने के लिए मिले। पर दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि दोनों ही टीजर को ऑडियंस की तरफ से काफ़ी ज़्यादा प्यार देखने के लिए मिला। वहीं पे दोस्तों मेगा बजट फिल्म जिसको हम सबके बीच में 400 करोड़ के बजट में बनाया जा रहा है, आखिरकार दोस्तों कब रिलीज करी जाएगी? तो दोस्तों हम आप सभी के बीच में ये अपडेट लेके आ चुके हैं, क्योंकि दोस्तों हम सबके बीच में इस फिल्म से रिलेटेड एक काफ़ी शानदार अपडेट निकल के आ चुकी है कि यह फिल्म को हम सबके बीच में कब रिलीज करा जाएगा। उससे पहले दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि इस फिल्म को हम सबके बीच में हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा लैंग्वेज में रिलीज करा जाएगा। और दोस्तों इस फिल्म को इन पांचों भाषाओं में दस हज़ार स्क्रीनों पर लॉन्च करा जाएगा। वहीं पर दोस्तों इस फिल्म को ओवरसीज में दी जाएगी दो हज़ार स्क्रीनें, यानी दोस्तों यह फिल्म वर्ल्ड वाइडली बारह हज़ार स्क्रीनों पर लॉन्च होगी। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि जहां पर यह फिल्म हम सबके बीच में बारह हज़ार स्क्रीनों पर लॉन्च होगी तो कितने करोड़ का कारोबार करेगी। साथ ही साथ दोस्तों अगर हम बढ़े कि यह फिल्म हम सबके बीच में अब कब रिलीज़ होने जा रही है, तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि इस फिल्म की रिलीज डेट हम सबके बीच में दशहरे के मौके पर बताई जा रही है, जो कि है आठ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस। दोस्तों अब देखना यह है कि क्या यह फिल्म भी हम सबके बीच में बाहुबली की तरह कोई बड़ा रिकॉर्ड कायम कर पाती है या फिर नहीं। वैसे दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि क्या यह फिल्म भी हम सबके बीच में आठ सौ से नौ सौ करोड़ का कारोबार चुटकियों में कर जाएगी या फिर नहीं? हमें अपने ओपिनियन कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।